अवाज आ रही है आप लोगोन जो अपना चैक विस अवाज आ आप लो टो कि अवाज आ रही है आ डिए आ जाने है यह जब तर चेक नहीं करूंँ तब तक क्या फिर बात में इतना सारा चीज़ पढ़ा दो कोई मज़ा नहीं है अभी अब आगर मेरी आवाज आ रही है तो कमेंट करके को यह से कर दो क्योंकि अभी में 5G करेंट का LCD ड्राफिक सेक्षन बढ़ाने वाला हूं 5G का क्या मुझे अपने अप्डेटो करने है कि आवाज आ रही हैं ना बढ़िया है कि आप कि अभी मैं लाइफ चल्डा हूं थुछा थुछा तरुछा थुछा थुछा तो यह रहने वाला है फाइब जी डिस्प्लेइ फॉल्ड विट्स सलूशन ठीक है यह मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं अपने अप्लीकेशन के लिए जो मुझे स्टुडिंट को आगे जाके देना है हुआ तो चलो फेस्बूक के लाइव है अभी समय और यूटूब के लाइव हैं दो जगे लाइव चलों है अभी अपन मुझे दो मिट्टो बस में स्टार्ट कर दो फेस्बूक में जो लाइव है वो मेरे परसनल चैनल पर है इंट्रक्वाले से टेलेकॉम मेरा जो पेज है ठीक है और यूटूब पर लाइव है एक बार इंस्टाग्रम में लाइव होंगा है इसके बार इसमें भी बनता है अपना लाइग आता है ठीक है इसके में पार्ट बन पार्ट टू पार्ट सब बना चुका हूँ यह मेरे अपलिकेशन के अंदर है यह मेरा पार्ट फूर है तो स्टार्टिंग से भी नहीं बता पाऊंगा अभी हम कहां आ गयते हैं इसका डाग्रम अगर ओपन करें तो हम इसका लेयाउट और स्केमाटिक ऊपन करेंगे और हम रिटेलिंग करेंगे कि हम कहां पर अभी आ गये हैं ठीक है तो एक नयाई ऊपन कर लेते हैं तो तो हमें यह बोल सकते हैं लिटेस्ट फाइब जी ग्राफिक्स सेक्शन फॉल्ट विट तो हम बात करेंगे लेटेस्ट फाइब ग्राफिक्स सेक्शन फॉल्ट विट सलूशन ठीक है तो हमें विट करना है डाइग्राम खोलना है अभी यह खुलनी रहा लगता है यह पूरा बंद करके फिर से चालू करना पड़ेगा ठीक है कोई नहीं तो हम इसको बंद करके फिर से चालू कर लेते हैं हम इस स्केमाटिक के रूप में समझाना है देखो इस सेट के अंदर क्या है जैसे इस सेट में अमो लेडी डिस्प्ले लगी है अब वाट इस एमो लेडी का मतलब होता है मतलब एक डिस्प्ले जो अपना लाइट प्लस अपना ग्राफिक्स दोनों साथ में बनाता है ठीक है अभी हम इससे पहले एक डिस्प्ले डिस्प्ले देखते थे जो हमारे 4G इंसेट के अंदर आते थे वह आते थे IPS इन प्लेन स्ंच यह हमारे 4G में आते थे अभी 4G में मोड भी आते थे अभी 5 g के पाइब इंदर अलग होता था और ग्राफिक्स लाइट अलग होता था और ग्राफिक्स अलग होता था मतलब लाइट की अलग एक i.c. होती थी और ग्राफिक्स की अलग i.c. कभी-कभी क्या करते थे इसको dedicate बना देते जैसे किसके अंदर i, l, pmi हो गई, pml हो गया या फिर एक LM i.c. हाती थी dedicate जिसके अंदर आपका light और ग् अब अभी क्या हो गया है अब आपके पास जो डिस्प्ले आ रहा है वह कौन सा आ रहा है अब इसमें क्या-क्या इसी आपको मिलने वाली है यह करके तो यार इसके साथ एक सिस्टीन लैक ड्राइवर आ रहा है बहुत कॉमन ड्राइवर है यह ड्राइवर किन फोनों में आ रहा है सैमसंग वीवो ओपो एम आई एक इसके साथ में क्या आ रहा है आपका SMT-10 यह भी सबसे एक रेगुलर आईसी है यह सैमसंग के किन फोनों में आ रहा है हां हां है ड्रॉल देखर और एक अब यह जो सेक्शन है क्या और हां है कि अग्यों कि एक जो जो सेक्शन है इसको खुलने में भी इतना टाइम लगता है चलो हमारी क्लासे लाइब हैं आप चाहों तो आपको जोइन करना है तो जोइन कर सकते हैं इस महीं ने काफी आफर है एक मेरा आइफोन का उनलाइन कोस्स फ्री है और यह मेरा फाइज अप्डेटेट को फ्री दे रहें और भी कुछ है तो आप कॉल करना है एंडी सर को ठीक है जो एंडी सर का कॉलिंग का नंबर है वह सेवन ट्री डवल वन नाइन टू करके आप इंसे बात कर लो तो जब तक डाइग्राम नहीं खुल जाता कुल जा बही क्या वात है आज मन नहीं कर रहा है मैं सब्सक्राइब दाउन है अगे इसका कर फुले गाना तो एक साथ 3-4 एक साथ कुलेगा अब जाके कुल आए कोई नहीं प्रेग्माफिक्स कुल लेता यार पर फिलाल इतना अप्डेट नहीं है मन तो वह खुलता है कुलने का करता है अब ठीक है अब इसके अलावा आपकी और भी आगे जाने वाले सेक्सेस बताऊंगा तो जो हमारा मॉडल है यह हमारा इसके अंदर हमारी यह लगी हुए जो डूएल लेकर होते थे उसके अंदर यह और इवन नहीं वीवो में भी आपकी यह वाली आइसी आपको मिलती थी और यह तो सबसे इंपोर्टेंट है अभी मेरे 20 तरीका जो बैच क्लास है मैं उसमें यह आइसी लड़ी पढ़ाऊंगा बच्छों को बाइपास कैसे कर सकते हैं कैसे मोडिफिकेशन कैसे कर सकते हैं साइसी का कैसे बोल्टेज बना सकते हैं तो यह सारी चीज में मुझे उनको पढ़ानी है यह यह दर गया था मैंने बोला पासवर्ड आसवर्ड क्यों मांग रहा है यह पासवर्ड तो पता ही नहीं है इसका डाला था कौन यहाद रखता पासवर्ड आसवर्ड एक बार डाल दो खतम कान में पर लिक लेना चाहिए ठीक है एमेल आइडी भी है तो आप उससे है कि आज सिस्टीन लेक और एसम तीज दस नहीं क्योंकि इस सैट के अंदर ना पीएम ए है कौन से इसी पावर आईसी जिसके आगे क्या लिखा होगा ए यह कोर्स अप्लाई आईसी है तो जैसे यह खुलता है आओ ले चलते हैं के पास मैं एसपर इंस्टीट्यूट न्यू देली से को उस्तिया दा रहे भाई क्यों लिखते हो यह सब या मत लिखा करो ठीक है ठीक है भाई आप आओ यार इधर जहां की अंसारी यहां कॉल करो नंबर देदी आया कोई देकर नहीं यार मैं आपको पढ़ाऊंगा गैरेंटी देकर ठीक है और इससे टेलिकों में एक एसपरेंस इंस्टीट्यूट यह तो कहने की बात ही नहीं है कि मैं यहां पर प्रमोशन के लिए नहीं आया हूं मैं इसको अपना वीडियो क्रेट करना पूरा आप इसको समझ लो तो इंटरनेट इस तो चल रहा पड़ यार कैसे चल सकता है यह तो हम आज पढ़ने वारे लाइट 5G ग्राफिक्स फॉल फित स्टुन स्नूसं अमो लड़ लाइट ग्राफिक्स अमो लड़ रावोड भी अपे डिस्पले जो की पुराने सैटों में मूझे दे अब हैं और यह रही है हर साइट में नहीं दे रहा है मुली ठीक है इसको खुलने में टाइम लगेगा खुल जाता है क्योंकि अपनको आइसी का डाटा सीट चाहिए अगर जैसे हम आइसी का क्या निकाल लें डाटा सीट तो हमें फिर किसी भी डाइग्राम की जबरत नहीं है और एक्चल में हम क्या करेंगे हम पीए में की सप्लाई की बात करेंगे अच्छा देखो हर आइसी का कैसा होता है सिर्फ आइसी उठा के रिबोल करने ना तो यह तो सलूचन नहीं होगा सबी जगे आपने पढ़ रहे होंगे आजकल तो हर कोई छोटा मोटा पात दस जाल वाला भी में अचा हूँ है बड़े देंश आपको मिलेगा बैक अब में सुरूब हम में में सिर्फ क्या होता है इंसां जोस बहुत्त रहता है पर आगे जाकर ढटा हो जाता है तो हैं जोस बने रहना बहुत जोड़ी है अचकर जोस्वाइब एक इन होता है और एक आईसी में एक आउट होता है अच्छा इन आउट के अलावा आईसी के अंदर बहुत सारी चीज़ होती है अब देखो मैं आईफोन जैसा पढ़ा हूँ ना आईफोन आईफोन से तीचर क्या करते ना है ऐसा बोड में कबूतर बना देते हैं केल कतम बड़े देखो इन आउट आईफोन को चलाने के लिए बहुत चाहिए विटाटा सिग्प्लॉट क्लोक रिसट कया नहीं चाहिए और आप सी जबबडस्ती सिग्नल रिसेट क्लोक भूतर होगे बूलो कि रिसेट नहीं सर आपने तो पाँ तो एक रिसेट आएगा तो चलो हमारा जो मॉडल होने वाला है वह नोट 10 लाइट है कास्ट तोर पर लिया है वह नोट एम आई है यह पहले मैं इसका आपको दिखाना चाहूंगा अभी तो यार मैं देख रहा हूं यार कि बोर्णियों से कि आई सी का डिटेलिंग पढ़ा रहे है यार मनलब वह जो लिखा हुआ है उसको क्या पढ़ाना है यार मैं तो सोच रहा हूं कि कैसे कि यह देखो आपके सेट के अंदर ना दो आई सी लगी है ठीक है तो अब यह देखो एक आई सी यह और एक आई सी यह दो पावर है यह पावर आपका में पावर है जो की पीम है अच्छा जब पहले पीम ओन होगा ओविस है पर पीम को ओन करने के लिए एक क्या चाहिए सब पावर पीम के बाद कौन होगा यह पीम ए यह जो पावर है यह आपका कोर पावर है देखो क्यों क्योंकि इसके पास क्या दिया है बक सप्लाई अभी यह बग भाई आपके नाट्रॉक सेक्शन या किसी सेक्शन को तो चालू करने नहीं वाले यह बग सी प्यू के लोगे तो दूसरी याईजी को क्रेट करना पड़ेगा आप दूसरी याईजी तो उद्ञी पावरफुल नहीं होगी न हम पावरफुल होगी इसलिए उसको पूर करते हैं कि अभी इन पावड के अंदर कुछ ऐसी यह शक्तिया डाल देते हैं तो यह समझे लो कि पी एम एंदर इन्हों ने न है अभी कें 5G हैं सेटों में क्या कर लिए यह लाइट सेटे दिया है प्लस ग्राफिक्स दे दिया है किसका दे दिया है मो लेका समझ रही में बाद यह रहे को यह PMA पी-म-7150-8 तो अगर आपने इसका डाइग्राम निकालें क्योंकि हार्डवे सलूशन में तो क्या ही समझ में आएगा कुछ भी नहीं आएगा भाई कुछ भी नहीं देता हूं मैं यह बोड है हमारा पहला हाट्वे सलूसिंद का दिखाता हूं आपको हाट्वे सलूसिंद में सबसे पहले आप देखो कि यहां पर आपने करो यह सप्लाई आपको दिए यह जो सप्लाई दिमाग में रखना यह कभी भी आपको यह जो कोडिंग ले किसकी कोडिंग होने वाली है इन सिगनल के जैसे हैं जो कि कहां से आते हैं डिस्पले लगाने के बाद जब आप फॉन को क्या तरो है उसके बाद 4.4 4.5 4.5 वोगों सम्टिंग और यह आपका जो रहने वाला यह माइनस माइनस 4.5 मैपसिमम क्या रहता ना माइनस 4.9 नहीं रहता तो आप यह समझ ले ना तो यह जितनी भी जो कोडिंग ना यह कभी भी कोडिंग आया तो आप समझ ले ना कि आपका क्या सेट लगा हुआ है कि अगर अगर हम जहां देखें कि भाईया मॉलीडी में देखो यह तारे तो बिचा दी है इन्होंने रहके बड़ इन्होंने देखो डारेट आइसी के इंदर डाला है मतलब आइसी का कोई प्रोटोकॉल नहीं बता है आईसी कैसे चालो अभी क्या करोगे आप जादे स्या और क्या कर सकते हो और क्या कर सकते हो तो आज मैं सेखाता हूँ क्या कर सकते हूँ तो हम इसको कंबाइन करेंगे इदो ही तभी वोली खाई यह बड़े यार मैं ऐसा नहीं हूं मैं जितना बीमार पढ़ता हूं मैं उतना ही जारे स्ट्रॉंग होता हूं आप समझ जा रहे हैं मेरी लाइब में एस्क्यूजस बिलकोई भी नहीं है एक सेकेंड के लिए सबसे बहले हम डिस्प्ले सेक्षन में जाएंगे डिस्प्ले वही सेक्षन होने वाला है जिसके अंदर हमें मिपी की सप्लाई मिलने वाली है समझ जाए हूं तो यह तो आपके कॉमन मिपी की सप्लाई हो गई और यह जो सप्लाई हो गए आपकी यह मैंने आपको पार्ट टू में बढ़ाया था कि वी सी अई क्या होता है कि कहां से आता है नहीं बने तो क्या है यह जो एवी डीडी है यह आपके लाइट का वोल्टेज है इसमें आपको पहुन चालू करते समय प्लस सेवन या 7.5 या सम्तिंग वोल्टेज आपको आना चाहिए वी सी आई जो वोल्टेज है यह आपका LCD का वोल्टेज है यह वोल्टेज डूएल देकर के फोनों के अंदा CPU एं भेजता था और एक ल्डीओ बनाता था और तब जाके आपको यह वोल्टेज मिल रहा था पर अभी के सेटों में क्या हो रहा है यह वाला जो वोल्टेज है यह आपका PM से बन रहा है मतलब बना रहा है कोई बी एल्डियो वन होगा कोई ऑर और यह लोडी है और यह दो फोल्टेज मिलना सबसे द्वान करेंगा ना समझना बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है कि तो इसमें आप देख रहे हो कि यह जो वोल्टेज है ना यह वोल्टेज आपका यहां पर आपका प्लक्स फोर वोल्टेज आता है कि यह जो वोल्टेज आएगा ना ब्लस फोर वोर्टेज यह वाला जो वोल्टेज आप देख रहे हो यहां पर आपके माइनस फोर वोल्टेज आएगे यह दो ग्राफिक्स के वॉल्टेज यह नहीं बनेंगे तो आपका ग्राफिक्स नहीं आएगा आए अच्छा जिस पर टीपी लिखा हुगा है यह टच के इसको क्या गोल सकते हैं और क्या-क्या बोलते हैं बताओ कमेंट करें अब इसके अलावा यह देख रहे हुआ यह सप्लाई तो मैं अभी पूरी आईटी के प्रोटोकॉल पढ़ाने वाला पर पहले अच्छा नहीं रहेगा तो क्या होता ना जैसी डिस्प्ले लगाओगे तो यहां इन दोनों से आपको दो विल्टेज जन्रेट होंगे और यह किस आईसी के इंदर जन्रेट होंगे आपको दो पता ही है यहां पर आपको 1.8 प्लस क्या मिलना चाहिए जिया आइंड इंट इंट्रेट के सप्लाई आपने इस पर भी देखना है अभी इस पर यह देखना है कि इस पर प्लप रेजिस्टर या कुछ लगा आए कि नहीं लगाए क्योंकि अगर आपको वोल्टेज नहीं मिले तो आपको यह भी समझ में आए कि यह पुलप रेजिस्टर लगाए कि नहीं लगाए यहां जी यार यह एक LCD ID की सप्लाई और एक LCD ID यहां पर बाकि यह जो सप्लाई है यह जो सप्लाई है जिस पर मैंने कोईल सा बना है यह सप्लाई टच की है तो यह सप्लाई आपको ग्राफिक्स में चेक करने के जरूर नहीं है तो ग्राफिक्स की आपकी यह सप्लाई रहने वाली है जैसे आपन देखते हैं LCD reset का क्या CNS में तो आप देखो सीधा CPU पर जा रहा है यू 4700 CPU है कि पावर है कि क्या है आओ देखें CPU तो नहीं है तो यू 4700 कोन है PM A मतलब reset signal अभी A से आ रहे है वाउ तो यह भी आपको देखना है कि अभी के latest फोनों के अंदर जो reset होते थे पहले यह reset कहां से आते हैं CPU से आप कहां से आ रहे है PM कूर पावर से यह को देखाता हूं यह वाली पावर यह यह और यह वावर आपकी वह है जिस इस पावर पर आपको क्या लिखा हुआ है मतलब अभी क्या हो गया है अभी अब मैं आपको बाकी भी देखना पड़ेगी इसलिए कहता हूं इस डाइग्रामों को पढ़ना चालू करो अभी क्या हो गया है अभी क्या LCD रिसेट नहीं आती तो पूरा डिस्प्ले आपका कैसे होने वाला है ब्लैंक तो यह जीपी आयो पार्ट से मतलब कमांडिंग पार्ट बोलते इसको जनरल परपर से न आउट और यह बिसिकली कोडिंग पार्ट है यह कोडिंग के पार्ट होते हैं यह तब काम क इस IC से होने वाला है और यह IC होने वाली है PMA अभी कैसा है अगर यह reset नहीं बना तो हमको A पर काम करना है यहां पर हमको CPU नहीं उतारना CPU का test point नहीं देखना नहीं CPU को डिल करना है नो भाई नो हमें PMA पर काम करना है मतलब अब PMA जो है वो काफी इंपोर्टेंट है डिस्प्लेय के लिए ठीक है यह भी देख लेते हैं यह दो CPU से ही आ रहा है SM ठीक है ठीक है इंट्रप्टेटेश से है वहीं क्लियर सब्सक्राइब यह भी CPU से ही है आज यह CPU से है अभी क्या यह नंबर देखके पादा चल जाता है अभी P38 किसी पावर में तो नहीं होगा CPU से है ID की लाइन CPU से हो पर कोई भी देखो ना पुल आप ना कुछ ना सीरीज कुछ नहीं है आप देखलो तो यहां तो और कुछ भी नहीं है अब सब कुछ पावर कर रहा है यह निए दूरेंगे यह अगए यह यह उन्हां अब हमें यह बनाना का करें तो सबसे पहले इंपूट एंपूट देखने मैं इस iC को पढ़ना है तो wähled B snipp in तो आप देखरें वे सबसे पहले इसको v ph पाउड मिलता यह जो like sia कि इस को सबसे पहले मिलना जोड़ी है कितने होंगी चार पहला इंट कि और क्या है भाई कि आप देखो बीपीएच ऐसा नहीं है कि आप नहीं देख लिया यह लगा है और यह आपको आ गया बीपीएच ऐसा है कि आपके अंदर पैड पर आना चाहिए आइसी उटार के 51 यह करके क्योंकि कैसा है ना मालों अगर फिटीवन बना तो आइसी वी अंदर से इंटर्णली सर्किट काम करना बन कर देगा तो तीन जगे घुसर आए एक सेवेंटी टू जोकी वी डीडी एल वी डीडी के लिए ले देखे सारे वोल्टेश के लिए यार ठीक है एक यहां भी देखो तो सुचिंग है वह कॉमल सेट के यार मतलब कुछ भी नहीं है इसमें आगर मैं आपको बूल तो आकी में कुछ भी नहीं जनली आप देखो तो इस आइसी के पास में ना तीन कॉले होईगी ठीक है और इन तीन कॉलों का डिजाइन बनाए देखो एमोलीडी के पास ना में साथ तीन कॉले होती है जिसमें से कैसी लगिए ग्राउंड यह सबसे इंपोर्टेंट है क्योंकि यह ग्राउंड एल वी एसस या की माइनस के साथ सुचिंग करती है मतलब यह वाली सुचिंग करेगी तब जाके आइसी एक अलग से विल्टेज बनाएगी माइनस फूर्ट यह नहीं बनाएगी अलग से बनाएगी और उस लाइन का नाम होगा कि यल उस डांक का नम होगा लाइनस फेस उसे खी bitter को आदेग अवह हैं इस यह वाला लाइनस अहल कॉल उसकी सुचिंग करेगा प्लस ग्राफिक का यह वाला सुचिंग करेगा तब जाकि यह आइसी अलग से वोल्टेज बनाएगा प्लस फॉर्ट ठीक है इसका नाम होने वाला है यह वी डीडी और यह वाला जो कोईल सुचिंग करेगा यह OLED मतलब यह लाइट की सुचिंग करेगा यह वाला आप देखो तो 4.7 माइक्रो हेंडी यह आप चाहो तो यहां पर ना पैन माइक्रो हेंडी भी लगा सकते यह बात बहुत लोगों को नहीं पता यहां बदेखो तो 2.2 लाती है माइनस वाली लाइन पर तो यहां कुछ भी नहीं है मैं तो सोच रहा था यह आईसी बड़ी होगी मजा आएगा पढ़ाने में यह तो बेबी आईसी देख लिए इसको क्या चाहिए इसको सिब है ना दो सिगनल चाहिए एक येल ओन टू चाहिए और एक से ये व्यू डी डी इन और ये दो चाहिए ना ये दो कहां से चाहिए डिस्पले से ठीक है तो ये वोल्टेज पूरे हो गए अब आउट्पूट तो आउट्पूट में कैसा है तीन कोईल लगी है एक कोईल 4.7 माइक्रो हेंड्री जिस पर आप कितनी लगा सकते हो दस एक 4.7 माइक्रो हेंड्री हाहिए व्यो हो हुआ इए हुआ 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 पेजिए नहीं में जाए है एक यह जो है यह लाइट का है एक यहाला जो कोईल है यह ग्राफिक्स का है और यह वाला कईल भी ग्राफिक्स का है पर यह ग्राफिस के प्लस की सुचिंग करेगा और यह पसको पर कुछिंग होने के लिए ना VPS चाहिए, इसको अभी VPS चाहिए, ठीक है, और यह दो को इरतम जाके नहीं, यह आउप्ट बन रहा है, फीड़बैक के साथ, तो कैसा बन रहा है? यह गुरा आउप्ट रहने वाला है, पहला आउप्ट बन रहा है, जो कि आपके कनेटर पर जाएगा, ELVDD, प्लस फॉर, प्लस उसका फीड़बैक, ठीक है? दूसरा आउप्ट जो बन रहा है, उसका नाम रहने वाला है, ELVSS, प्लस उसका फीड़बैक, और तीसरा जो आउप्ट बन रहा है, A, V, D, D, प्लस सैवन गूल्ड, यहाँ पर क्या नितरे हो, OLEDB, प्लस उसका, क्या, फीड़बैक, तो यह IC में कुछ ज़्यादा है नहीं, जान, छोटी सी IC है, इस IC को यह दे दो, और यह दो-दो देखो, तो यह IC क्या करेगी, स्विचिंग करना चालू करेगी, स्विचिंग, इन केस, अगर यह कोईल ओके है न, तो यह IC स्विचिंग करेगी, और यह आउपुट बनाना चालू करेगी, पर क्योंकि यह जो दो वोल्टेज है न, यह डिस्प्ले की रिकॉर्मेंट है, डिस्प्ले सही होगा, तो ही आएगा, अधर्वाइस यह वोल्टेज नहीं बनेगा, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, अगर सलूशन यह है, कहता यह है कि पहले कोईल हमें साच चेक करना है, क्योंकि कोईल ही सबसे ज़्यादा क्या हो रहे हैं, डामेज, ठीक है भई, फिर दूसरे नमबर पे हमें, किसको चेंज करना है और रिबॉल करना है, आइसी, और तीसरे नमबर पे, क्या चेक करना है, इंपुट वोल्टेस, क्योंकि अगर माल लो, यह दो ही नहीं बन रहा है, तो अब का डिस्पेई खराब है, तो क्या ही वा, आईसी ए, आउपुट देख, तो कि इनका ट्रक भी टूटा रह सकता है, कुछ भी रह सकता है, तो यह छोटा सा सलूसन आप लोगों के लिए, सामने मैं लाइब आया हूँ, और, अभी क्या दबाई खाईये रहे, इसलिए ग्लादा बूला नहीं जा रहा है, और अभी बूलने के इच्छा भी नहीं हो यह, बट फिर भी मैंने यह पूरा अटेंड किया, और अगर आपको इसको डीव लेपल पर समझना है, तो आपको हमें कॉल करना पड़ेगा, एससे टेलिकॉम, एससे टेलिकॉम आना पड़ेगा आपको, मैं आपको एससे टेलिकॉम के बारे बता दू, जो भी लाइट देख रहा है, तो मेरा फर्ज बनता उसको बताना वन टाइम, अभी इस फेसल उफर चल रहा है, इस महीने, जो मेरा आइफोन का कॉर्स है, इससे 14 प्रो मैक्स और प्लस मेरा 5G अफडेट है, जिसमें मैं बढ़ा रहा हूं, वो दोनों ही आपको फिरी दिया जाएगा, सिर्फ महीने के बैच के स्टूडेट को आने वाले, और यही है कि जब बदस्ट पढ़ाएंगे, और टेक्निस में जे टीचर बनाएंगे, और गरंटी बिस्ट पढ़ाएंगे, ऐसा नहीं कि पढ़ा दिया, और आपको लगे, आपको पता ही नहीं चला कि कप पढ़के चले गए, या डाउट फुल में रहेड है, तो ऐसा होने नहीं नहीं देगे, और सबसे इन्पोर्टेंट है कि हैंड स्किल को सबसे बदस्ट बनाएंगे, तो आपको अमारे ये डिये के नंबर पर कॉल करना है, ठीक है, तो ये देखो, तो इसको कहते हैं सिस्टम हैंग होना, जरा नहीं होता है, चलो ठीक है, ओगे, अल्डा बेस्ट, फिर मिलते हैं नहीं सिलूजन के सारे,